नमस्कार दोस्तो स्वागता आपका हमारे यूट्यूब चैनल सिवा ओनलाइन क्लासिस में दोस्तो आज हम जिस भरती के बारे में बात करने जा रहे हैं उसका नाम है जल बोल्ड तो दोस्तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जल बोल्ड भरती में नई भरती आ गई है और इ एज लिमिट होगी वो होगी 18-40 साल तो अगर आप 18-40 साल के बीच के हैं तो आप इस भरती में अपलाई कर सकते हैं और यह भरती होगी दोस्तो ऑल इंडिया के लिए मतलब आप इंडिया के किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं तो आप इस भरती के लिए अबिदन कर सकते ह तो दोस्तों सबसे बड़ी बात है कि इस भरती में मेल और फिमेल दोनों ही आविदन कर सकते हैं और यहां पर कई वेरियस पोस्ट पर वैकंसी के लिए नोटिफिकेशन जारे की गई है जैसे दोस्तों आज हम जानेंगे डिटेल में इसी भरती के बारे में तो दोस्तों बने रहे हैं मेरे साथ इस वीडियो में एंड तक तो दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं वाटर वोड ड्राइबर रेक्रूटमेंट 2020 ग्रूप B और C पोस्त ऑनलाइन फॉर्म तो यहां पर आप देखेंगे दोस्तों हेलो फ्रेंट्स यहां पर दिया हुआ है नमरों बैकेंची टोटल बैकेंची होंगे दोस्तों हमारे यहां पर 227 इसके बाद में पोस्त नेम है दोस्तों टेक्निकल ऑफिसर सेंटिफिक अ सब ऑफिसर स्टेनोग्राफर अपर डिवीजन क्लर्क एंड ड्रैवर तो यह हो जाएंगे दोस्तों आपके पोस्त नेम जो 277 वेकंसी के लिए निकाले गईगे हैं वेकंसीज तो यहां पर आप देख सकते हैं हूं कैन अपलाई में दोस्तों यहां पर आप और आप और इ कर सकते हैं तो तो अपलाई मोड होगा इस भरती का ऑनलाइन जिहां दोस्तों ऐनलाइन फॉर्म इस भरती के भरे जाएंगे पेस्केल की बात करें अगर तो पेस्केल दोस्तों बहुत अच्छा होगा 2200 रौपय से 56900 रौपय पर मन्त तक यहां पर आपका पेस्केल होगा और job location all over India होगी दोस्तों एप्लिकेशन फीज की बात करने तो जनरल और OVC candidates के लिए 100 रुपए होगी और SCST और female candidates के लिए यह application fees free होगी तो अगर आप SCST या फिर female है किसी भी candidate किसी भी category से आप अगर female है जनरल OVC SCST तो आपको कोई भी application fees नहीं देनी होगी यह आप SCST से विलोंग करते हैं तो आपके लिए application fees नहीं देनी होगी एज लिमिट की बात करें दोस्तों तो एज लिमिट आपके 18 से 40 साल होगी और एस पर गवर्मेंट रूल SCST के लिए 5 साल और OVC के लिए 3 यर relaxation होगा एज में तो दोस्तों physical standard की बात करें अगर तो for male candidates 152 सेंटिमेटर और for female candidates 148 सेंटिमेटर अगर physical की बात करें दोस्तों male candidates के लिए 152 सेंटिमेटर और female के लिए 148 सेंटिमेटर हाइट होना जरूरी है चेस्ट के बात करें दोस्तों तो test stop के होगा और जो हुआ है कि उसके बाद में यहाँ पर आपका 1.6 किलो मिटर मतलब 1600 मिटर की रणिंग होगी जिसको आपको 10 मिट में पूरा करना होगा अगर आप 10 मिनटों पूरा करते हैं तो आपको 10 नमबर मिलेंगे और 10 से 11 मिनट के बीच में पूरा करते हैं तो आपको 8 नमबर मिलेंगे 11 से 12 मिनट के बीच में अगर आप इस बर रनिंग के लिए पूरा करते हैं तो आपको 6 नमबर मिलेंगे और अगर 12 मिनट से आप आगे जाएंगे तो no marks तो दोस्ते हैं आप सेलेक्शन प्रोसेस देख लेते हैं candidates will be selected based on written exam और skill test तो जैसे अगर आप driver है driver की post के लिए apply कर रहे हैं तो आपका driving test होगा stenographer की post के लिए तयारी कर रहे हैं तो आपका short hand test होगा stenographic test होगा और अगर आप UDC यानि कि अपर division clerk के लिए आप अगर अपलाई कर रहे हैं तो आपका यहाँ पर tapping test होगा तो यहाँ पर skill test से यह यहाँ पर मतलब है और written test written test सभी भरती के लिए होगा आपकी cv post के लिए apply कर रहे हैं तो written test आपका सभी में होगा important dates के बारे हम दोस्तों हम जान लेते हैं तो starting date for submission of application form 11 जनवरी 2020 से इस भरती के लिए online form भराई जाना शुरू हो चुके हैं last date for submission of application 31 जनवरी 2020 मतलब आपको अपने जो लास्ट डेट है इस भरती के लिए apply करने के लिए अप्लाई करने के लिए 30 जनवरी 2020 से online exam date होगी दोस्तों आपकी 12 से 13 फर्वरी 2020 एक्जाम आपको online होगा जो 12 से 13 फर्वरी 2020 के बीच में कंड़क्ट किया जाएगा तो दोस्तों इस भरती में हमने जाना आज कि वाटर वोड ड्रेवर रेक्रूट मेंट ने जो 2020 के लिए ग्रूप B और ग्रूप C के लिए online पोस्ट नेका लिए हैं उसके बारे में तो दोस्तों कैसी लगी यह वीडियो मुझे कमेंट करके जरू कर लें क्योंकि मैं अपने चैनल पर इसी तरह से वीडियो लेकर आता रहता हूं तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में तब तक के लिए नमस्कार जैहन जैवारत